भाजपा ने मैनपुरी लोकसभा सीट के उप चुनाओ में डिमपल यादव को चुनाओती देने के लिए रगुराज शाक के को ही चुनाओ मैदान में क्यों उतारा है जानते हैं इस वीडियो में रगुराज शाक के इटावा के रहने वाले हैं उन्होंने 2022 में ही भारती जनता पार्टी जोईन की इससे पहले समाजवादी पार्टी के टिकट पर वे 1999 और 2004 में सांसत चुने जा चुके हैं 2012 में सपा के ही टिकट पर उन्होंने इटावा सदर से विधान सभा चुनाओ जीता था वे शिवपाल यादव के करीबी माने जाते हैं इसलिए जब 2017 में शिवपाल यादव ने सपा से बगावत करते हुए प्रगतिशील समाजवादी पार्टी की इस्थापना की तो पर भाजपा को रगुराज शाक के के इस अनुभव का कितना फायदा मिलता है यह तो 8 दिसंबर को चुनाओ नतीजे ही बताएंगे